दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का MGV study point YouTube channel में। तो दोस्तों, भारतीय संविधान से संबंधित या भारतीय राज्य व्यवस्था से संबंधित MCQ type total 20 question लेकर के उपस्थित है और इससे पहले 20 क्वेश्चन का एक वीडियो अपलोड हो चुका है। तो ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। UPPCL, REET, TET, JMRC, HSSC, patwari, police, high court, LDC और अन्य सभी परीक्षाओं के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो ज़रूर इस वीडियो को लास्ट तक देखें, लाइक शेयर भी करें। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स को भी फॉरवर्ड करते रहिए। तो चलिए बात कर लेते हैं आज के हमारे इन 25 क्वेश्चन की। तो क्वेश्चन फर्स्ट आपके सामने स्क्रीन पे है, बात करते हैं क्वेश्चन फर्स्ट की। आज का हमारा क्वेश्चन 21 है। इससे पहले 20 क्वेश्चन का वीडियो अपलोड हो चुका है। इस दोनों वीडियो में कुल 40 क्वेश्चन है, तो ज़रूर इस दोनों वीडियो को देखें, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन 21 में संवैधानिक संशोधन के लिए विधेयक को संसद के किस सदन में पेश किया जाता है? तो बात कर रहे हैं संवैधानिक संशोधन होता है तो विधेयक को संसद के कौन से संसद में सदन में पेश करते हैं? तो यहाँ पे हमारा आंसर है ऑप्शन किसी भी सदन में, यानी किसी भी सदन में संवैधानिक संशोधन विधेयक को प्रस्तुत किया जा सकता है। और चलते हैं बात कर लेते हैं। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है 22। क्वेश्चन 22, राष्ट्रपति पद पर कार्य करने के लिए, तो यहाँ पे कार्यकारी राष्ट्रपति के अलावा सबसे कम अवधि के लिए पदारूढ़ रहने वाले व्यक्ति कौन है? तो अब हम बात कर रहे हैं कि जो राष्ट्रपति पद पर और सबसे कम जो कार्यकाल के लिए अपने पद पर रहे हैं वो है डॉक्टर जाकिर हुसैन। डॉक्टर जाकिर हुसैन है, ये उन्नीस सौ सतासठ से लेकर के उन्नीस सौ उनहत्तर तक रहे हैं और ये प्रथम मुस्लिम या अल्पसंख्यक व्यक्ति थे जो अपने पद पर, और बात करेंगे राष्ट्रपति पद पर बने रहते हुए मृत्यु को प्राप्त होने वाले, और इन्होंने सबसे कम कार्यकाल जो उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ सतासठ से उन्नीस सौ उनहत्तर है और इनकी मृत्यु उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी। और राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और राज्यपाल तीनों ही पद पर ये कार्यरत रहे हैं।
और अब हम चलते हैं, बात कर लेते हैं। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी थ्री। क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री, राज्यों का भाषाई आधार पर गठन किस वर्ष किया गया? तो अब हम बात कर रहे हैं राज्यों का जो भाषाई आधार पर गठन किया गया था वो था उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में, और ये था सातवां संविधान संशोधन, सातवां संविधान संशोधन अधिनियम 1956 केंद्र सरकार ने भाषाई आधार पर राज्यों का गठन किया था। सातवां संविधान संशोधन अधिनियम 1956 केंद्र सरकार ने भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किया। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है आगे क्वेश्चन 23, भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद को संविधान की आत्मा के नाम से जाना जाता है? तो बात कर रहे हैं संविधान की आत्मा, और यह है अनुच्छेद 32। और संविधान की आत्मा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अनुच्छेद 32 को संविधान की आत्मा या हृदय कहा है। संवैधानिक उपचार अधिनियम जो कि इसमें अनुच्छेद 32 के अंतर्गत आते हैं, तो डॉक्टर अंबेडकर ने इन्हें अनुच्छेद भारतीय जो कि संविधान की आत्मा के रूप में कहा है। और चलते हैं बात कर लेते हैं। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन है 24। क्वेश्चन 24, बिहार विधानसभा में सदस्यों की संख्या कितनी है? तो बिहार विधानसभा में सदस्यों की संख्या 243 है। और अगर हम बात करें राजस्थान विधानसभा की, तो राजस्थान विधानसभा में 200 सदस्य संख्या है। राजस्थान विधानसभा में 200 सदस्य और बिहार की बात करें तो ये 243 है। बात करेंगे चौरासीवें संविधान संशोधन 2001 के अनुसार 2026 तक सदस्य की संख्या में कोई परिवर्तन नहीं होगा विधानसभा के। और बात करेंगे विधानसभा सदस्यों का चुनाव गुप्त मतदान प्रणाली द्वारा किया जाता है, इसमें जो कि जनता द्वारा चुना जाता है। और इसमें जो विधानसभा है इसके अन्य नाम प्रथम सदन, निम्न सदन, जनता सदन, अस्थायी सदन। संविधान सभा में जो कि अनुच्छेद 170 के तहत अधिकतम 500 सदस्य हो सकते हैं, लेकिन इसमें जो अधिकतम 403 और ये यूपी में है अधिकतम कि जो संविधान सभा है उसमें अधिकतम 500 सदस्य हो सकते हैं, लेकिन अब तक जो अधिकतम संख्या है वो 403 की है और ये है उत्तर प्रदेश की, और सबसे कम है वो 60 हो सकती है और सिक्किम में है 32। और चलते हैं बात कर लेते हैं। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है 25।
लोकसभा के चुनाव क्षेत्रों का परिसीमन किस वर्ष की गणना के बाद किया जाएगा? तो अब हम बात कर रहे हैं जो लोकसभा की परिसीमन का और ये किया जाएगा तो ये 2026 के बाद किया जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं लोकसभा चुनाव क्षेत्र परिसीमन, ये 2026 के बाद किया जाएगा और ये अनुच्छेद इक्यासी के अनुसार, अनुच्छेद इक्यासी के अनुसार और ये 2026 के बाद किया जाएगा। लोकसभा का गठन 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को किया गया था। लोकसभा में अधिकतम संख्या जो कि पाँच सौ बावन है और अधिकतम पाँच सौ बावन हो सकती है, लेकिन वर्तमान में 545 सदस्य है, जिनमें 543 तो निर्वाचित होते हैं और दो मनोनीत किए जाते हैं जो आंग्ल भारतीय सदस्य होते हैं। और चलते हैं, बात कर लेते हैं। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है 26। क्वेश्चन 26, गोवा को किस वर्ष राज्य का दर्जा दिया गया? तो अब हम बात कर रहे हैं गोवा को जो राज्य का दर्जा दिया गया था ये उन्नीस सौ सत्तासी में दिया गया था और ये था छप्पनवां संविधान संशोधन। छप्पनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सत्तासी में गोवा को राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ था। लेकिन इससे पहले बारहवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बासठ में गोवा, दमन एवं दीव को संघ राज्य क्षेत्र घोषित किया गया था। और चलते हैं, बात कर लेते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर है 27। क्वेश्चन 27 में नगर निगम के सर्वोच्च अधिकारी को क्या कहते हैं? तो नगर निगम का जो सर्वोच्च अधिकारी होता है वो महापौर या इसको मेयर कहा जाता है, मेयर या महापौर कहा जाता है। और बात करेंगे राजस्थान में नगर निगम की संख्या है वो है सात, जिसमें कि पाँच लाख से अधिक जनसंख्या वाले क्षेत्र को नगर निगम और घोषित किया जाता है। राजस्थान में जो सात है, एक नंबर पे आता है जयपुर, दो नंबर पे जोधपुर, तीन नंबर पे कोटा, चार नंबर पे आता है अजमेर, पाँच नंबर पे बीकानेर, छह नंबर पे उदयपुर और सात नंबर पे भरतपुर। तो नवीनतम जो नगर निगम है वो भरतपुर है और सबसे पुराना है वो जयपुर है। और चलते हैं, बात कर लेते हैं question number 28। Question 28 में प्रथम लोकसभा चुनाव में कितने राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता दी गई थी? तो प्रथम लोकसभा चुनाव में चौदह राष्ट्रीय दल थे जिनको मान्यता प्रदान की गई थी चुनाव के लिए। और चलते हैं, बात कर लेते हैं तो आगे क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी नाइन। Question twenty nine में प्रधानमंत्री का सचिवालय किसके अधीन होता है? तो जो प्रधानमंत्री का सचिवालय होता है वो गृह मंत्रालय के अधीन होता है, गृह मंत्रालय के अधीन होता है। और अब हम चलते हैं, बात कर लेते हैं तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है थर्टी। संविधान सभा द्वारा पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद एवं अनुसूचियां थी? तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं मूल संविधान में तीन सौ पिचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां थी। और भाग की बात करें तो बाईस भाग थे। और चलते हैं, बात कर लेते हैं तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है थर्टी वन। भारतीय संविधान कितने भागों में विभाजित किया गया है? तो यहाँ पे हमारा आंसर है बाईस भागों में। भारतीय संविधान है वो बाईस भागों में विभक्त किया गया है। और चलते हैं, बात कर लेते हैं तो आगे हमारे पास, आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है थर्टी टू। Question thirty two की बात की जाए तो भारतीय संविधान के अंतर्गत संविधान में संशोधन संबंधी पहला अधिकार किसे है? अगर भारतीय संविधान में किसी प्रकार का कोई संशोधन किया जाता है तो ये अधिकार है भारतीय संसद को। भारतीय संविधान में संशोधन परिवर्तन संबंधी जो अधिकार है ये भारतीय संसद को है। और अब हम चलते हैं, बात कर लेते हैं तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है थर्टी थ्री। Question thirty three, कौन सा अधिकार अब आपातकाल में भी समाप्त या सीमित नहीं किया जा सकता है? तो हम बात कर रहे हैं उस अधिकार की जो आपातकाल में भी समाप्त नहीं किया जा सकता है, तो यह है व्यक्तिगत स्वतंत्रता तथा जीवन की सुरक्षा का अधिकार। व्यक्तिगत स्वतंत्रता तथा जीवन की सुरक्षा का अधिकार है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, तो बात कर लेते हैं। आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है thirty four. Question thirty four में संविधान के अनुच्छेद चौबीस के अंतर्गत कितने वर्ष से कम आयु के किस बालक को कारखाने, खानों तथा किसी अन्य जोखिम भरे कार्य में नियुक्त नहीं किया जा सकता है? तो बात कर रहे हैं भारतीय संविधान के अनुच्छेद की, जहां पर बालकों को खतरनाक कार्यों में शामिल नहीं करने के लिए बाल श्रम निषेध है। तो ये है चौदह वर्ष तक के बच्चे, चौदह वर्ष तक की आयु के बालक अनुच्छेद चौबीस के अंतर्गत बाल श्रम का संकटमय उद्योगों में निषेध है और ये 10 अक्टूबर 2006 से लागू किया गया है और 14 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को इस प्रकार के खतरनाक उद्योगों में शामिल नहीं किया जा सकता है। चलते हैं, बात कर लेते हैं। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है थर्टी फाइव। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में किस प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है? तो बात कर रहे हैं संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में और इसमें संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख मिलता है। और चलते नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है थर्टी सिक्स। भारतीय संविधान के अनुसार भारत का स्वरूप क्या है? तो बात कर रहे हैं भारतीय संविधान के अनुसार भारत का जो स्वरूप है वो एक संघीय राज्य, भारत एक संघ का शासन है। और चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है thirty seven. Question thirty seven में राजस्थान राज्य में प्रथम एवं सर्वाधिक कार्यकाल वाला राज्यपाल है। तो बात कर रहे हैं राजस्थान के राज्यपाल की। प्रथम राज्यपाल और सर्वाधिक कार्यकाल वाला जो राज्य था वो गुरुमुख निहाल सिंह थे। गुरुमुख निहाल सिंह और ये एक नवंबर 1956 से लेकर के 15 अप्रैल उन्नीस सौ बासठ तक रहे थे और इनका सबसे अधिक था। अगर हम बात करें सबसे कम कार्यपाल, कार्यकाल की तो वो दरबारा सिंह राज्यपाल थे। एक मई उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर के 25 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे तक और पद पर ही इनकी मृत्यु हो गई थी। और चलते हैं, बात कर लेते हैं। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है thirty eight. Question thirty eight, Bharat सरकार द्वारा मयूर मोर पक्षी को राष्ट्रीय पक्षी कब घोषित किया गया था? तो बात कर रहे हैं मोर को राष्ट्रीय पक्षी घोषित किया गया था, ये क्या उन्नीस सौ तिरसठ में। उन्नीस सौ तिरसठ में भारत को मोर राष्ट्रीय पक्षी घोषित किया गया था। और मोर का जो इसका नाम है वो पावो क्रिस्टेटस है, ये इसका साइंस नेम है। और बात करेंगे भारत से पहले म्यांमार ने भी अपना राष्ट्रीय पक्षी मोर को घोषित कर रखा है भारत से पहले। चलते हैं, बात कर लेते हैं। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है थर्टी नाइन। Question thirty nine, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ कौन दिलाता है? तो बात कर रहे हैं उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश है उनको शपथ दिलाता है राज्यपाल। अनुच्छेद 219 के तहत उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को राज्यपाल शपथ दिलाता है और उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं वो अपना त्याग पत्र राष्ट्रपति को देते हैं।
उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का तो राज्यपाल शपथ दिलाता है, लेकिन अन्य जो न्यायाधीश होता है उनको मुख्य न्यायाधीश शपथ दिलाता है। और अब हम चलते हैं, बात करते हैं तो लास्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फोर्टी। इस वीडियो का क्वेश्चन फोर्टी में यूएनओ में हिंदी में भाषण देने वाले भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन है? तो बात कर रहे हैं भारत के प्रथम प्रधानमंत्री की जो यूएनओ में हिंदी में भाषण देने वाले, और ये है नरेंद्र मोदी। नरेंद्र मोदी ने सितंबर 2014 में यूएनओ में हिंदी भाषा में भाषण दिए हैं। और इसी के साथ में बात कर लेते हैं नरेंद्र मोदी एवं एच डी देवेगौड़ा दो ऐसे प्रधानमंत्री हैं जो मुख्यमंत्री पद से प्रधानमंत्री बने हैं। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, लाइक शेयर करते रहें। अभी तक अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स को भी फॉरवर्ड करते रहे। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।